हमारी पार्टी लोगसभा के ग्याम चुनाब अकेले ही लड़ेगी तथा देश की जातिवादी, पूझीवादी, संकीर्ण वे संप्रदायक सोच रखने वाली सभी विरोधी पार्टियों से अपनी दूरी बना के रखेगी अर्थात हमारी पार्टी या किसी भी गड़बंदन वे पार्टी के साथ मिलकर ये चुनाब नहीं लड़ेगी इसके साथ ही जदिये चुनाब सं 2007 में यूपी विधान सभा के हुए आम चुनाब की तरा फिरी एंड फियर होता है जिसमें उस समय एवियम में कोई भी धामली वे गड़बड़ यादी नहीं की गई थी तो फिर इस बार हमारी पार्टी लोग सभा के आम चुनाब अकेले ही लड़कर अपना भैतर रिजल्ट जरूर लाएगी यहां मैं ये भी कहना चाहूंगी के हमारी पार्टी गड़बंदन ना करके अकेले ही चुनाब इसलिए ल पार्टियों की जातिवादी मान सिक्ता अभी तक भी नहीं बदली है यही मुख्य वज़े हैं कि गड़बंदन करके चुनाब लड़ने में बी एस पी का बोर्ट तो गड़बंदन से जुड़ी पार्टी को पूरा चला जाता है लेकिन उनका अपना बेस बोर्ट वे सेजकर अपरकास समाज का बोर्ट बी एस पी को ट्रांसफर नहीं हो पाता है और इसके कुछ खास उधारन ये हैं कि यहां यूपी में सन 1993 में हुए विधान सभा के आम चुनाब सपा से गड़बंदन करके लड़ने से बी एस पी की किवल 67 सीटे ही जीत कर आई थी जबकि स पा को इसका ज्यादा लाब पहुचा था उसके बाद सन 1996 में बी एस पी ने यूपी में हुए विधान सभा का आम चुनाब कांग्रेस पार्टी से गड़बंदन करके लड़ा था जिसमें पार्टी की किवल 67 सीटे ही जीत कर आई थी और इस चुनाब में भी कांग्रेस पा पी ने यहां सन 2002 में विधान सभा के हुए आम चुनाब अकेले ही लड़ा था जिसमें पार्टी की पहली बार यहां 67 से बढ़कर लगबग 100 सीटे जीत कर आई थी जिसमें दो हमारे विधायक सिंबल ना मिलने की वज़े से समय से इंडिपेंडेंट जीत कर आई थे उसके पास सन 2007 में यूपी में विधान सभा के हुए आम चुनाब में बीएसपी ने फिर से अकेले चुनाब लड़कर यहां अपने पूर्ण भहुमत की सरकार भी बना ली थी जबकि उस समय यह चुनाब ईवियम से ही हुआ था जिसमें सुरू में कोई धानली बैमानी आदी नह लोग सभा आम चुनाब में वे देश के अन्यों राज्यों में भी अकेले चुनाब लड़कर खास कर बोर्ट परतिशत के हिसाब से पार्टी की काफी अच्छी इस्तिती रही है लेकिन पिछले कुछ वर्सों से अब हर चुनाब में एवियम में काफी धानली बैमानी आदी हो रही है ऐसी यह आम धार्मा है जिसकी खास वजे से अब हमारी पार्टी को भी यूपी सहित पूरे देश में काफी कुछ नुकसान हो रहा है